Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. Today we will discuss class 7 11th economics. जो हमारी सीरीज चल रही है चैप्टर की micro economics and central problems of an economy, हम उसको ही आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। तो चलो शुरू करते हैं। अब बेटा हमने इकोनॉमी में ये चैप्टर में हमने टाइप्स ऑफ इकोनॉमी हमने डिस्कस कर ली है। अब हम बात करेंगे central problems of an economy के एक इकोनॉमी कौन कौन सी सेंट्रल प्रॉब्लम्स होती हैं। So central problems of an economy basically है क्या? वो बेसिकली देखो, कुछ भी आपने भी हमने पढ़ के हटे हैं स्कार्स रिसोर्सेज के बारे में, वांट्स के बारे में, इकोनॉमी किस टाइप की होती है उसके बारे में, तो उसमें जो हमने मेन चीज़ यही पढ़ी है कि जो ह्यूमन वांट्स है वो अनलिमिटेड है, पर जो हमारे हमने जिन चीज़ों से हमने अपनी वांट्स पूरी करनी है वो रिसोर्सेज हमारे स्कार्स हैं। तो कैसे हम जो problem central problems of an economy basically वो ये होती है, वो जो हमारी अनलिमिटेड वांट्स हैं और जो हमारे लिमिटेड रिसोर्सेज हैं या स्कार्सिटी ऑफ रिसोर्सेज है, उनके बीच से जो हमारी प्रॉब्लम खड़ी हो रही हैं उनको हम सेंट्रल प्रॉब्लम्स कहते हैं। ठीक है। So basically central problems of an economy are of three types mainly: what to produce, how to produce and for whom to produce. तीन तरह की हैं और इनको हम डिटेल में अभी डिस्कस करेंगे। यहाँ पे मैंने ये जो चार्ट से आपको बताना की कोशिश की है, बेसिकली वो ये कोशिश की है कि तीन प्रॉब्लम्स हैं, what to produce, how to produce and for whom to produce. और how to produce में दो हमारे टेक्निक्स आ जाती हैं, labour intensive techniques and capital intensive techniques. चलो अब डिटेल में पढ़ते हैं इनको। So first comes what to produce, के हमने क्या पहली प्रॉब्लम, सेंट्रल प्रॉब्लम किसी भी इकोनॉमी, ये सिर्फ इंडिया की बात नहीं हो रही है, any economy all over the world यही दिक्कत आती है। पहले what to produce, कि what to produce क्यों दिक्कत आती है बेसा, बेटा ये बेसिकली तो आती है क्योंकि हमारी जो ह्यूमन वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है, बहुत सारी हैं, पर हमारे रिसोर्सेज हैं वो हमारे पास लिमिटेड ही हैं। ठीक है। अब जैसे ये राइट साइड पे आपको पिक है, पिक में देखो आपको कितनी चीजें नजर आ रही हैं। आप उतने लिमिटेड रिसोर्सेज से सारी चीजें बना सकते हो। We have to decide, an economy has to decide कि कौन से गुड्स हमें बनाने हैं, कौन से गुड्स हमने नहीं बनाने हैं, so that the people living in an economy they should have better, more satisfaction, social welfare should be good there, and also profit should be there. ठीक है, जो हम ये लोग हमारे इकोनॉमी में रहते हैं उन सबको साथ सोशली जस्टिस भी हो, सोशल वेलफेयर भी उनको प्रोवाइड किया जाए, प्रॉफिट्स भी बनाए किए जाएं और उनको सारी गुड्स उनको इकोनॉमिकल रेट पे दी भी जाए। ठीक है, तो इसमें सब फर्स्ट आती है issue, economy has to decide what goods and services are to be produced. वही मैंने अभी आपके साथ बात की है कि कौन सी गुड्स हमने बनानी है, कौन सी सर्विसेज हमने बनानी है, ताकि हमारे को हमारी इकोनॉमी के लोगों को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल सके। Now which consumer goods, capital goods, war time goods and peace time goods are to be produced. अब ये देखो हमारे पास ऐसे पिक में ही आप देख रहे हो कितने तरह के गुड्स हैं, तो हमने कौन सी गुड्स कितनी बनानी, जो हमारे कंज्यूमर गुड्स हैं। कंज्यूमर गुड्स कौन किस टाइप के, जैसे हमारा शुगर है, क्लोथ है, घी है, वीट है, जो हमारे डेली रिक्वायरमेंट की चीज़ें हैं, ऐसी चीज़ें ये हमारी कितनी हमने कंज्यूमर गुड्स बनानी है, कौन सी कौन सी मतलब हमने बनानी है इनमें से, ठीक है, जिससे हमारे जो कंज्यूमर्स हैं वो सेटिस्फाई है। अभी हम सिर्फ what to produce की बात कर रहे हैं। Then comes capital goods है। कैपिटल गुड्स में जिसके बीच में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगती है, हमने कौन सी मशीनरी बनानी है, ट्रैक्टर्स बनाने हैं, कंबाइंस बनाने हैं, कौन सी हमने चीज़ें ऐसे बनानी है जिसके बीच में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगेगी, वो कैपिटल गुड्स बनाने हैं हमने। ठीक है, अब बात आगे आती है, जैसे हम पहले एग्जांपल होगी capital goods and consumer goods में, दूसरी आ गई वार टाइम गुड्स और पीस टाइम गुड्स। अब देखो इकोनॉमी है, आप वर्ल्ड में सर्वाइव कर रहे हो, आपकी वार की तो मतलब एक जो है वो रहता ही है ना, कभी भी आपकी वॉर हो सकती है। जैसे इंडो पाक के रिलेशंस हमारे अच्छे नहीं है या किसी और कंट्री के साथ वॉर कभी भी हो सकती है। सो हर इकोनॉमी ने अपने आप को सेव करने के लिए, डिफेंड करने के लिए कुछ क्वांटिटी में उन्होंने वॉर टाइम गुड्स भी बनाने होते हैं। अब ये हमने देखने हैं कौन से हमने वॉर टाइम गुड्स बनाने हैं या कौन से पीस टाइम गुड्स। अब पीस टाइम गुड्स कौन से होते हैं? बेसिकली पीस टाइम गुड्स हमारे वो होते हैं जो हमारे ऑल ओवर द टाइम आपको यूजफुल है। इसमें आप कुछ भी ले सकते हो, लाइक आपके ब्रेड है, बटर है, या आपकी वीट है, घी है, कुछ भी, ये सारे आपके पीस टाइम गुड्स हैं। तो आपने देखना है कौन से आपने वॉर टाइम गुड्स बनाने हैं, कौन से आपने पीस टाइम गुड्स बनाने हैं, कंज्यूमर गुड्स बनाने हैं, या कैपिटल गुड्स बनाने हैं। ठीक है, ये तो बात आ गई हमने कौन सी चीज बनानी है। अब नेक्स्ट इशू इसके बीच में जो इस what to produce के ऊपर आता है वो उसकी बारी आती है हमारी इट्स क्वांटिटी, कि हमने चीजें तो हमने डिसाइड कर ली कि हमने कंज्यूमर गुड्स कौन सी बनानी है और कैपिटल गुड्स कौन सी बनानी है, कौन सी मशीनें बनानी है, कौन से ट्रैक्टर कंबाइन बनाने हैं, या हमने अभी जैसे कंज्यूमर गुड्स की बात की है वीट, मेज, बाजरा, या आपका ये आ, हम लोग कहते हैं ब्रेड, बटर, वॉट एवर। तो ये हमने कौन सी कौन सी चीजें बनानी है ये हमने देख लिया, हमने सोच लिया ये ये चीजें हमने बनानी है। अब नेक्स्ट बात आती है कि हमने कितनी क्वांटिटी में बनानी है।
वो बात क्यों हमने सोचने कितनी क्वांटिटी में बनानी है, वो इसीलिए आती है क्योंकि हमारी जो रिसोर्सेज है वो स्कार्स है। हमने ये देखना है कि हमारी कितनी, मतलब हमने कितनी एक कैपिटल गुड्स की क्वांटिटी कितनी बनानी है, कितनी हमने कंज्यूमर गुड्स की बनानी है। ठीक है, वंस हमने डिसाइड कर लिया हमने कितना कितना बनाना, क्या क्या बनाना है, उसके बाद में सेकंड है कितना कितना बनाना है। तो व्हाट टू प्रोड्यूस में ये दो चीजें मेन आती हैं कि हमने कौन सी चीज बनानी है और कितनी क्वांटिटी में चीज बनानी है। ठीक है, now comes second central problem of economy, वो आती है हमारी हाउ टू प्रोड्यूस। जैसे ये आपकी पिक में लगी हुई है, हाउ टू प्रोड्यूस में बेसिकली हमारी देखो दो चीजें आती है, एक आ जाती है हमारी लेबर इंटेंसिव टेक्निक और एक capital intensive technique. How to produce means हमने प्रोडक्शन कैसे करनी है, हमने चीजें जो हमने गुड्स एंड सर्विसेज डिसाइड कर ली है, हमने ये बनानी है और हमने इतनी क्वांटिटी में बनानी है, वो हमने किस तरीके से बनानी है। अब बेसिकली दो टेक्निक्स है ना, लेबर इंटेंसिव टेक्निक और कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक। अब we have to decide, an economy has to decide कि कौन सा उन्होंने टेक्निक यूज करना है ताकि वो कोई भी टेक्निक यूज करे वो ऐसे यूज करे कि उससे इनके जो स्कार्स रिसोर्सेज है वो कम से कम यूज हो और मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लोगों को मिले, मैक्सिमम आउटपुट उसमें से मिले, कॉस्ट भी हमारी कम लगे। तो हम लोगों ने वो देखना है, इकोनॉमी में ये देखना होता है नेक्स्ट सेंट्रल प्रॉब्लम में। तो अब लेबर इंटेंसिव टेक्निक में क्या होता है, लेबर इंटेंसिव टेक्निक में बेसिकली आ जाता है आपकी ज़्यादा लेबर इंटेंस लेबर यूज होती है और आपकी कैपिटल कम यूज होती है। अब जब लेबर ज़्यादा यूज होगी, आपकी कैपिटल, आपकी मशीनें कम यूज होंगी, उस चीज़ में आपका एफर्ट ज़्यादा लगेगा, टाइम ज़्यादा लगेगा, आपकी कॉस्ट वो कॉस्ट अकॉर्डिंगली बनेगी। और जो आपकी कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक है उसमें आपकी लेबर कम यूज होगी और आपकी कैपिटल ज़्यादा यूज होगी। ऑब्वियसली कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक में आपकी क्वालिटी प्रोड्यूस क्वालिटी प्रोडक्ट्स आपके ज़्यादा, आपकी क्वांटिटी प्रोड्यूस होएगी कम टाइम में और उसमें सब में यूनिफॉर्मिटी रहेगी। सो, ये एक इकोनॉमी ने डिसाइड करना है कि किस टाइप का मेथड उन्होंने यूज करना है, उनकी इकोनॉमी में कौन सा सूट करता है। ठीक है, तो ये बात थी हमारी हाउ टू प्रोड्यूस की। अब नेक्स्ट बारी आ जाती है हमारी फॉर होम टू प्रोड्यूस। अब देखो हमने how to produce, what to produce, क्या प्रोड्यूस करना है, कितना प्रोड्यूस करना है वो देख लिया, कैसे प्रोड्यूस करना है हाउ टू प्रोड्यूस में यूज देख लिया। अब तीसरा क्वेश्चन आता है, तीसरी प्रॉब्लम आती है फॉर होम टू प्रोड्यूस, हमने किसके लिए बनाना है। अब ये देखो आपकी राइट साइड पे पिक है फॉर होम टू प्रोड्यूस। अब देखो जो भी आपने गुड्स बना लिए हैं, प्रोडक्शन आपने कर ली है, तो प्रोडक्शन तो सीधा इनकम के साथ ही आपकी रिलेशन है।
प्रोडक्शन और इनकम का सीधा रिलेशन है। तो ये आपने देखना है इस प्रॉब्लम में क्या दिक्कत आती है कि वो दे हैव टू सी कि कौन सा आपको पर्सनल डिस्ट्रीब्यूशन करनी है, फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन करनी है। दो चीजें हैं, दो आती हैं इसमें, पर्सनल है या फंक्शनल है। पर्सनल डिस्ट्रीब्यूशन में बेसिकली जो आपने इनकम जनरेट की है फैक्टर प्रोडक्शन से, वो आपने जो इनकम है कैसे अपने डिफरेंट इंडिविजुअल्स में या हाउस होल्ड्स में कैसे बांटनी है, वो वहां पे आपकी दिक्कत आ जाती है, प्रॉब्लम ऑफ इनइक्वालिटी। अब ये दोस्तों देखो, ये पिक में कोई तो आपका राजा है और कोई आपका गरीब है। So they have to see कि कैसे आपने प्रोड्यूस करनी है चीजें, आपने कैसे जो उनको डिस्ट्रीब्यूट करना है। दूसरी बात आ, बारी आती है हमारी फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन की। उसके बीच में देखो इनइक्वालिटी की प्रॉब्लम खड़ी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्या करना है कि जो हमने फैक्टर्स से हमने गुड्स प्रोड्यूस किए हैं, फोर फैक्टर्स है हमारे, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, इन चारों में जो हमने इनकम जनरेट की है कैसे हमने उसको डिवाइड करना है, तो ये आपकी फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन में आ जाती है। तो पहली जो दिक्कत आती है पर्सनल डिस्ट्रीब्यूशन में, उसके बीच में आपकी प्रॉब्लम ऑफ इनइक्वालिटी खड़ी हो जाती है, और जो फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें प्रॉब्लम ऑफ इनइक्वालिटी नहीं खड़ी होती। ठीक है बेटे। So this is all about today's video. If you find any difficulty, you are most welcome to give your feedback in the comment box. Thanks for watching.